Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम आपके लिए जो दुविधा है आपके मन में उसको दूर करने के लिए इस वीडियो को लेके आए हैं। कक्षा 12वीं के बाद क्या करें, हमें कक्षा 12वीं के बाद कौन सा विषय लेना चाहिए, किस संकाय वाले को, किस स्ट्रीम वाले को कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, क्या-क्या ले सकते हैं, उन सबके बारे में मैं आज इस वीडियो में आपको जानकारी देना चाहूंगा। अगर आपने वीडियो को अब, अ, सॉरी, चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आने वाले बहुत सारे वीडियो ऐसे होंगे जो आपको बहुत कुछ फायदा देने वाले हैं। इसके अतिरिक्त हमारे यूट्यूब चैनल पे 11वीं और मार-, 12वीं का जो मैथ्स है, C B S, अ, C B S E भी है, वो N C E R T भी है। N C E R T का जो सिलेबस है वो पूरा आप लोगों को धीरे-धीरे कंप्लीट होगा। तो आप लोग अगर इलेवन ट्वेल्थ से रिलेटेड स्टूडेंट है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप अदर स्टूडेंट भी हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले बहुत सारे वीडियो बहुत सारे टॉपिकों पे आने के लिए हैं। तो आज का टॉपिक है 12वीं के बाद क्या करें। देखिए, 12th आप लोगों ने तीन में से किसी भी एक संकाय से कंप्लीट किए, या तो आपका आर्ट था, कला संकाय था, आपका साइंस था, साइंस में भी आपका पीसीएम या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स था या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो था, दैट मीन्स मैथ्स ग्रुप या बायोलॉजी ग्रुप था। और अगर आपका कॉमर्स से है तो एक अदर ये सब्जेक्ट हो गया। इन तीनों विषय के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं एक एक करके कि इन विषय में हमें किसमें क्या ले सकते हैं। देखिए, जनरली छोटे गांव के बच्चे मुझे पता है ग्रेजुएशन करने निकल पड़ते हैं और बड़े सिटी के जो स्टूडेंट होते हैं उनके पास बहुत मोर ऑप्शन होते हैं। उन सारे ऑप्शनों के बारे में आज हम चर्चा करते हैं। वैसे आज के ज़माने में मैं ये नहीं कह सकता हूं कि गांव और बाजार के स्टूडेंटों में फ़र्क होगा, क्योंकि गांव ग्रामीण क्षेत्र से भी स्टूडेंट बाजार में जाते हैं, बड़े-बड़े कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, क्योंकि अब fees doesn't not matter, fees का मैटर बहुत बड़ा नहीं बचा है, लोगों की कैपेसिटी भी, क्षमता भी बढ़ी है। दूसरी बात, गवर्नमेंट भी हर तरीके से सपोर्ट करती है स्टूडेंट को, इसलिए आजकल फीस का मैटर बहुत बड़ा नहीं बचा है। तो इसलिए मैं आप लोगों को इन सबके बारे में थोड़ा-थोड़ा नॉलेज देता हूं। सबसे पहले वह शुरुआत करते हैं हम कला संकाय की, कि कला संकाय वालों को क्या-क्या कर सकते हैं 12वीं के बाद। तो आइए देखते हैं कला संकाय वाले क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या ले सकते हैं। देखिए, तो बात करते हैं आर्ट स्ट्रीम वाले या कला संकाय वाले लोग क्या कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये जो बातें हैं वो साइंस वाले नहीं कर पाएंगे या कॉमर्स वाले नहीं कर पाएंगे, वो भी कर पाएंगे। कौन-कौन सी कर पाएंगे ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। पहले मुद्दे की बात हम बात करते हैं कि कला संकाय वाले इनमें से किस-किस चीज को चुन सकते हैं और अपना करियर कैसे आगे बना सकते हैं। सबसे पहले अगर आपने 12वीं आर्ट से की है और आपके अच्छे परसेंटेज है और आप टीचर बनना चाहते हैं और आपका आगे ज्यादा पढ़ने की इच्छा नहीं है, तो सीधा आप 12वीं के बाद डीएलएड या डीएड कर सकते हो और आप टीचर बन सकते हो। 12वीं के बाद जो छोटे टीचर, प्राथमिक तक के टीचर, प्राइमरी तक के टीचर बनने के लिए हमको 12th के बाद सीधे डीएल, डीएलएड या डीएड कर लेते हैं तो हम टीचर बन सकते हैं। पहली छो-, सबसे छोटा जो उपाय है वो मैंने आपको बता दिया कि डीएलएड करके टीचर बन सकते हैं। दूसरा, दूसरा कला समाय संकाय वाले जो है वो बीएसडब्ल्यू कर सकते हैं। बीएसडब्ल्यू मतलब बैचलर ऑफ सोशल वेलफेयर, ठीक है। आ, ये स-, आप लोगों ने एनजीओ के बारे में सुना होगा। जितनी भी सोशल वेलफेयर सोसाइटियां होती है, एनजीओ जो होते हैं, वो जॉब इस कोर्स से मिलती है। समाजशास्त्र में एमए और बीए वालों को भी मिलती है, पर आजकल ज्यादा ये हो गया बीएसडब्ल्यू और MSW. MSW BSW bachelor course है, उसके बाद 2 साल का एमएसडब्ल्यू होता है, मतलब ये पूरा कोर्स 5 साल में पूरा होता है। आप बीए करके बीएसडब्ल्यू भी कर सकते हो, सॉरी एमएसडब्ल्यू भी कर सकते हो, पर BSW and MSW, bachelor of social welfare and master of social welfare, जिससे आप एनजीओ के थ्रू काम कर सकते हो। आज के टाइम पे 90% कार्य एनजीओ के थ्रू ही हो रहे हैं। गवर्नमेंट एनजीओ को दे देती है वो काम और वो एनजीओ फिर वो काम करता है, गांव-गांव में सर्वे करना वगैरह जितने काम होते हैं वो एनजीओ के थ्रू होते हैं। तो ये एनजीओ में जॉब दिलवाती है, उसके लिए कोर्सेस है। उसके बाद आता है एलएलबी फाउंडेशन। देखिए एलएलबी दो तरीके से होता है, एक तो हम पहले बीए कर लें फिर एलएलबी करें, और एक डायरेक्ट एलएलबी कर लें। Direct LLB that means 12th के बाद सीधे हम एलएलबी में जा सकते हैं। उसके लिए 3-4 साल का कोर्स होता है, वो एलएलबी भी चलता है और फाउंडेशन मतलब उसके जो फाउंडेशन के कोर्स जो होते हैं, ग्रे-, ग्रेजुएशन के जो कोर्स होते हैं वो भी उसके अंदर इंक्लूड रहते हैं, तो उसको एलएलबी फाउंडेशन कह सकते हैं। एलएलबी करके आप सीधे डाय-, वकील बन सकते हैं। उसके लिए एक, अ, कोर्ट से संबंधित एक एग्जाम या कुछ 6 महीने या 7 महीने की ट्रेनिंग होती है, वो देनी पड़ती है। उसके बाद सीधा आप, अ, वकील के काम कर सकते हैं। उसके पहले आपको शुरुआत में किसी बड़े वकील के अंडर में थोड़े दिन काम जरूर करना पड़ता है। तो आप 12वीं के बाद सीधे एलएलबी फाउंडेशन करके, अ, एलएलबी और करके आप वकील बन सकते हो। और उसकी भी बड़ी डिग्री में जाना चाहते हो तो एलएलबी के बाद एलएलएम होता है। एलएलबी का फुल फॉर्म बता देता हूं, वैसे बैचलर ऑफ लॉ बोल सकते हैं, पर इसका जो फुल फॉर्म होता है लेजिस्लेटिव बोलते हैं। ले-, एल एल का मतलब होता है लेजिस्लेटिव, तो बैचलर ऑफ लेजिस्लेटिव बोलते हैं उसको, एलएलबी को, है ना। तो एलएलबी कर सकते हैं, एलएलबी के बाद सीधे भी आप वकील बन सकते हो, एलएलबी के बाद एलएलएम भी कर सकते हो, मास्टर ऑफ लॉ भी कर सकते हो। तो ये तो हो गया एलएलबी का। अब इसी एलएलबी के बाद भी दो ऑप्शन होते हैं, एक डीटीएल होता है, diploma in टैक्सेशन लॉ, मतलब टैक्स से संबंधित वकील बनने के लिए, टैक्स के बारे में जानकारी रखने के लिए जो लॉ बन, जो वकील बनते हैं उसके लिए उसको और एक diploma करना पड़ता है साल भर का, तब वो पूरे टैक्स के बारे में जानकारी रखता है और उससे संबंधित केस लड़ता है। एक और होता है DLL, diploma in labour law. Labour से संबंधित लॉ के लिए भी एक diploma करते हैं जब एलएलबी के बाद। तो ये पूरा प्रोफार्मा किसका हो गया, एलएलबी का। इसके लिए फिक्स नहीं है कि आर्ट वाला स्टूडेंट हो, साइंस वाला स्टूडेंट हो, कॉमर्स वाला स्टूडेंट हो, कोई भी कर सकता है। बात आती है उसके बाद 12वीं के बाद सभी संकाय वाले फैशन डिजाइनर और इंटीरियर डेकोरेशन से संबंधित कोर्स के diploma कर सकते हैं। देखिए Degree अलग होती है, diploma अलग होता है। diploma किसी भी संस्थान से मिलता है, Degree किसी यूनिवर्सिटी से मिलती है, ठीक है। तो diploma फैशन डिजाइनर और इंटीरियर डेकोरेशन, जैसे घर वगैरह के डेकोरेशंस वगैरह होते हैं बड़ी बड़ी सिटियों में, या फैशन डिजाइनिंग में कपड़ों की या अलग अलग चीजों की, कुकिंग की, बहुत सारे छोटे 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 कोर्सेस होते हैं, वो डिप्लोमास भी आप 12th के बाद कर सकते हो, वो 12th के बाद ही होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो जनरली 12th आर्ट वालों की बात है, यहां पे आके अब मैं बोलूंगा 12th आर्ट वाले बीए कर सकते हैं, बैचलर ऑफ आर्ट, और बीए के बाद आप एमए कर सकते हो, आपकी जोन सी सब्जेक्ट में रुचि हो। उस एमए के बाद आप चाहो तो यहां से दो भाग हो सकते हैं। अगर आपको टीचर ही बनना है बीए और एमए करके, तो कॉलेज के लिए अलग रनअप होता है, स्कूल के लिए अलग होता है। कॉलेज में अगर टीचर बनना है तो आपको एमफिल करना पड़ेगा, एमफिल, और एमफिल के बाद आपको पीएचडी और नेट स्लेट की एग्जाम देनी पड़ती है, नेट स्लेट। फिर आप कॉलेज में प्रोफेसर बन सकते हो। वैसे एमए से भी बन सकते हैं, एमफिल से भी बन सकते हैं, नेट स्लेट कंप्लीट होना चाहिए, पीएचडी मायने नहीं रखता है, पर आप यहां से पीएचडी तक पहुंच सकते हो। डॉक्टर आपके नाम के आगे लग सकता है। डॉक्टर एक उपाधि होती है, वो इलाज करने वाले डॉक्टर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, है ना। बीए से एमए आके आप स्कूल शिक्षा विभाग में कैसे आते हो, तो यहां से आपको बीएड करना पड़ता है। बीएड, बीए के बाद भी बीएड हो जाता है और एमए के बाद भी बीएड हो जाता है। तो आप यहां से भी टीचर बन सकते हो, पर ये किसमें बनोगे, स्कूल में टीचर बनोगे। और ये टीचर कहां पे बनते हैं, एमफिल नेट स्लेट कर लेते हैं तो कॉलेज में टीचर बन सकते हैं। नेट स्लेट जरूरी होता है, कुछ भी एक चीज करना पड़ती है, तो उससे आप बीए के बाद आप इतना कुछ कर सकते हो, जो खास विशेष आर्ट वालों के लिए बात कर रहा हूं, ठीक है। आर्ट वाला व्यक्ति बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स भी कर सकता है, BBA, bachelor of business administration, BBA, और उसके बाद एमबीए होता है। जो बिजनेस में माहिर होते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियों में जॉब करते हैं, वो बीबीए एमबीए का कोर्सेज कहते हैं। और एक होता है foreign language diploma. Foreign language diploma that means आपको कहीं विदेश के जाना है या वहाँ की लैंग्वेज के बारे में पहले से आपको पढ़ना समझना है तो उसके लिए करना पड़ता है। इसके अलावा गूगल पे जितने लोग काम करते हैं वो भी इस चीज़ के लिए, या मल्टीनेशनल कंपनियों में जो काम करते हैं वो ये diploma ज़रूर लेते हैं, उससे उनको फ़ायदा मिलता है। तो देखिए ये जितने भी मैंने बताया आप लोगों को, उसमें अगर इस बात को छोड़ दूं तो साइंस वाले लोग भी सारे भाग में जा सकते हैं। साइंस वाला भी, कॉमर्स वाला भी, कॉमर्स वाला और साइंस वाला भी डीएलएड से टीचरशिप में जा सकता है। कॉमर्स और साइंस वाला बीएसडब्ल्यू एमएसडब्ल्यू भी कर सकता है। वो सारे कोर्स एलएलबी भी कर सकता है, फैशन डिजाइनिंग, बीबीए, ये सब ऑलमोस्ट सबके लिए हैं। पर मुद्दे की बात आर्ट वाले के लिए फिक्स है कि बीए और एमए जरूर सिर्फ आर्ट वालों के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी बात कि कला संकाय के स्टूडेंट क्या-क्या ले सकते हैं। अब बात करते हैं पीसीएम और पीसीबी की। देखिए देखिए बात करते हैं साइंस की, मैथ्स की, साइंस में मैथ्स की, पीसीएम। मैथ्स नाम लेते ही सबसे पहली चीज दिमाग में हर व्यक्ति के दौड़ती है, टीचर बनना है। 90% व्यक्ति यही सोचता है अगर मैथ्स से कुछ करेंगे तो टीचर बन जाएंगे, ठीक है। टीचर तो बन ही सकते हो, आप लोगों को इतना तो समझ में आ गया होगा कि मैथ्स वाला व्यक्ति कुछ करे या नहीं करे, आखिरी में टीचर जरूर बन सकता है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको 12वीं के बाद बीएससी करना है। बीएससी के बाद आप चाहें तो एमएससी करें, अदरवाइज बीएससी के बाद भी मैथ्स पढ़ाना शुरू कर सकते हैं। और मैथ्स वाले के लिए कोई संभावनाओं को मैं कह सकता हूँ हर चीज़ को वो मात दे सकता है। मैथ्स की बराबरी तो कहीं से कहीं तक नहीं हो सकती है, क्योंकि मैं खुद मैथ्स का हूँ, ठीक है। 12th मैथ्स वालों को क्या क्या करना चाहिए, देखिए सबसे बड़ा विकल्प होता है एनडीए में जाने का। एनडीए, नेवी मर्चेंट और इनमें जब हम भर्ती होती है तो वो मैथ्स वाला जा सकता है। 12वीं के बाद एनडीए कर सकते हैं और एनडीए से आपकी जॉब लगती है आर्मी में, नेवी में, एयर फोर्स में, सभी में आप सेक्टर में आपकी जॉब लग सकती है। इसके अलावा मैथ्स वाला आर्किटेक्चर बन सकता है, डिजाइनर बन सकता है। आर्किटेक्चर मतलब बिल्डिंग्स वगैरह को ड्रॉ करना, खैर वो इंजीनियर भी करते हैं, पर आर्किटेक्चर बन सकता है, फैशन डिजाइनिंग और इनके भी कोर्सेज कर सकता है मैथ्स वाले को, खास करके बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर मैथ्स और कॉमर्स वाले दोनों बन सकते हैं। Technical entry in Indian army, direct entry हो जाती है। मैं कह रहा हूं पीसीएम जिसका है ना, उसकी इंडियन आर्मी में टेक्निकल एंट्री डायरेक्ट होती है। मेरा खुद का एक स्टूडेंट है जिसने 12वीं साइंस से मैथ्स से किया था और उसकी बाद में सीधी भर्ती में इंडियन आर्मी में उसकी टेक्निकल में उसकी जॉब लग गई थी। तो ये technical entry in Indian army maths वाले की होती है। इसके अलावा मैथ्स वाले का जो मेन जो बोलते हैं मैथ्स लेने के बाद के इंजीनियर बनेगा, तो सबसे बड़ी चीज वो इंजीनियर बन सकता है। अब इंजीनियर से भी वो काय काय में जा सकता है, मर्चेंट नेवी में जा सकता है, वो एम ई बी के बाद एम ई करेगा, मास्टर ऑफ Engineering करके टीचर भी बन सकता है, अच्छा इंजीनियर बन सकता है। बी के बाद या B.Tech के बाद भी इंजीनियर बन सकता है, ठीक है। आप अलग-अलग जो Engineering की फील्ड होती है वो कंप्यूटर साइंस की अलग होती है, मैकेनिकल की अलग होती है, इलेक्ट्रिक की अलग होती है, वो सब अलग-अलग फील्ड होती है। आप किसी भी अच्छे कॉलेज में जाके ये तलाश कर सकते हैं कि हमें अगर Engineering करना है तो किस फील्ड में ज़्यादा अभी रिस्पॉन्स मिल रहा है। कंप्यूटर साइंस में मिल रहा है, आपका इंटरेस्ट काय में, घर बनाने में है तो आप सिविल में जाइए, आपका इलेक्ट्रिशियन में है, आपका मैकेनिज्म में है, काय में आपका इंटरेस्ट है उसमें आप Engineering कर सकते हो। इसके अलावा बीई करने के बाद यूपीएससी या बड़ी कंपटीशन एग्जाम, खैर कोई सा भी ग्रेजुएशन करने के बाद कोई सा भी बैचलर Degree, मैं कह रहा हूं बैचलर Degree में BA, BCom, BSc, art, commerce, science तीन, इसके अलावा बी, इन सभी के बाद आप यूपीएससी, पीएससी, बैंक, पटवारी, इनकी जॉब जरूर दे सकते हो। उसमें कोई वो प्रोफेशनल है इसलिए उसके बारे में मैंने नहीं बताया था, है ना। इसके अलावा डिफेंस डायरेक्ट एंट्री होती है डिफेंस में इसकी, आर्मी के अंदर नेवी और एयरफोर्स से बीई वालों की भी। इसके अलावा आप बीई के बाद एमबीए कर सकते हो, एमटेक कर सकते हो, या सीधे बीई के बाद आप किसी भी पब्लिक सेक्टर कंपनियों में जॉब कर सकते हो। तो बीई कर सकते हैं आप, इंजीनियर बन सकते हो और बहुत सारी फील्ड में जा सकते हो इंजीनियर बनने के बाद। तो उसके बाद अगर बात करते हैं साइंस वालों की, तो वो कंप्यूटर साइंस में बैचलर Degree कर सकता है, प्रोफेशनल कोर्स है। कंप्यूटर साइंस में कर सकता है और कंप्यूटर एप्लीकेशन में कर सकता है, दोनों फील्ड है, बीसीएस और BCA, computer application and computer science दोनों में वो बैचलर Degree कर सकता है। और मेन जो साइंस वाला व्यक्ति होता है वो बीएससी करता है, बैचलर ऑफ साइंस कर सकता है, ठीक है। उससे, उसके बाद मास्टर ऑफ Degree लेके उसके उससे रिलेटेड ऑफ जॉब या प्राइवेट सेक्टर जो भी जिस भी फील्ड में जॉब मिलती है आप वो कर सकते हैं। एंड मैथ्स वाला व्यक्ति है वो फिल्म एंड टेलीविजन के diploma करके फिल्मों की एडिटिंग करना सीख सकता है। फिल्मों के संबंधित diploma करके या टेलीविजन संबंधित diploma करके वो फिल्म बनाते हैं तो उसकी एडिटिंग करते हैं, उसका भी कोर्स, उसके भी काम को कर सकता है। तो ये मैथ्स सेक्टर वालों के लिए मैंने बताया कि 12th स्ट्रीम मैथ्स सेक्टर वाले क्या-क्या कर सकते हैं। वीडियो लंबा हो रहा है इसलिए मैं आर्ट और बायो, सॉरी कॉमर्स और बायो स्टूडेंट के लिए नेक्स्ट वीडियो में आप बताऊंगा। जब तक आप लोग इसका इंतजार कीजिए, अपने दोस्तों को ये शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।